सेक्स ना करने के क्या side effects होते हैं, अगर आप भी intimate नहीं होते हैं, अपने पार्टा के साथ comfortable नहीं होते हैं, करने समय पूछो तो कहते हो महीने में सरफ एक बार होता है, या दो हफते में एक बार होता है, महीने निकल जाता है, छे-छे महीने निकल जाता है, तो definitely आप अपने बॉडि के साथ बहुत गलत कर रहे हो, ना करने के क्या नुकसान है ना, इसको आप ध्यान से सुने, ये वीडियो पूरा अंतक देखें और अगर आप भी इसकी तरफ जादा ध्यान नहीं दे रहे हो ना, तो बहुत बड़ा नुकसान कर रहे हो, वीडियो को पूरा अंतक मुझे पता है आप देखने वाले हैं और मैं ये भी बताऊंगी कितना नॉमल है करना, चैनल पे नहीं हैं सब्सक्राइब करें और ऐसी बहुत सारी वीडियो के लिए कनेक्टेड रहे हैं सबसे बहले जानेंगे कि हमारी बॉड़ी और हमारा इंटेमेशन हमें mental, physical, emotional हर तरीके से complete feel कराता है अगर आप अपने पार्टन के साथ sex को enjoy नहीं करते हैं तो बड़े-बड़े लेवल पर आप ये समझ सकते हो कि आप खुद को भी पसंद नहीं करते हो वो लोग जो खुद की बॉड़ी को लेके बहुत जादा sensitive रहते हैं या उन्हें लगता है ये नहीं वे है वो नहीं या मैं अच्छी ही हूँ नहीं ऐसे cases में आपका जो sexual power है या जो intimacy है वो दिर जरे कम होने लगती है तो सबसे बड़ा disc benefit की अगर मैं बात करूँ तो आपकी body की immunity कम हो जाती है जब sex perform करते हैं तो आपकी body में immunoglobin नाम का chemical release होता है जो कि आपकी immunity को increase करता है मतलब infection से fight करने की प्रतिरोधक्षमता को बढ़ाता है दूसरे हमर पर अगर मैं बात करूँ तो जितना आप sexual performance करते हैं उतने ही आपके reproductive muscles strong होते हैं मतलब पेट के नीचे के muscles strong होते हैं वो males or females जो काफी काफी दिन में perform करते हैं उनके muscles आपे stuck on हो जाते हैं और फिर dryness बढ़ जाती है मेभी perform करने में problem आती है erection उतना strong नहीं रहता तो better you do, the better stretching your body would get third, if you are not tattooing sex for the longer time आपको हो सकता है सांस की दिक्कत होने लगे आपको cardiovascular problems होने लगे if you want to keep your heart and if you want to keep your whole blood system good तो sexual performance is always good moreover आपकी bones या muscles के लिए भी उनको healthy रखने के लिए क्योंकि sex एक वरजिश भी है तो जितना आप उसको active रखेंगे जिसे kissing में हम बोलते हैं 20 calories burn होती है तो जितना आप sexual performance करते हैं उतना physically active रहते हैं आपकी muscles, आपकी thighs, आपकी lower areas, हर तरीके से movement है तो उसके लिए भी बहुत beneficial है because sex is a form of an exercise fourth for your prostate males में prostate cancer के chances बहुत जादा होते हैं और female में सब ankle cancers के तो अगर आप regular perform करते हैं तो आपका prostate healthy रहता है यह researchers ने proof किया है साथ साथ वो लोग जो performance करना नहीं चाहते हैं या अपने partner को करने नहीं देते हैं फिर उन cases में extra marital relationships या affairs होने के chances बढ़ जाते हैं क्योंकि शाद partner की need है और आप उसको ध्यानी नहीं दे रहो या आप ignore कर रहे हो तो आप कहीं न कहीं खुद के लिए खड़ा गोधर अपने trust level को decrease कर रहे हो अगर आपको perform करने में कोई problem आ रही है आपकी help करने के लिए बट अपने आपको इससे दूर नहीं रखना है more over जब आप sex perform करते हो तो आपका जो brain है वो dopamine नाम का chemical release करता है जिसे हम feel good hormone कहते हैं और dopamine आपकी confidence को बढ़ाता है आपको happy happy रखता है और अगर आप बहुत ज़्यादा समय तक perform नहीं करते हैं तो ना खुशी या अकेला रहना खालीपन ये ज़्यादा महसूस होने के chances बढ़ सकते हैं ऐसे ही समझे कि अगर आपके बस partner है और आप सरफ उसे financial benefits दे रहे हैं लेकिन sexual benefit नहीं ले रहे हैं तो सब कुछ होते हुए भी आपकी जिन्दकी में definitely सुनापन बना हुआ है चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करें और ऐसी बहुत सारी वीडियोस के लिए connected रहें अगर आपको sexual performance में कोई problem है इतनी सी और इतनी बड़ी चाहिए आप male है, female है, किसी भी gender के है